हेलो प्यारे बच्चो वेलकम बेक टो और्केनाईज नॉलच चैनल आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे वक्षीट नमबर 374 क्लास 6 विशे हिंदी है और ये वक्षीट आपके लिए 18 फेबरी 2021 के लिए शेडूल की गई है आज की वक्षीट में बच्चो हम व्याकरण का ट गई है देखे लड़का दोड़ता है इसमें दिया गया है लड़की दोड़ती है दादा जी अकभार पढ़ रहे है और दादी जी अकभार पढ़ रहे है अध्यापक पढ़ाता है अध्यापिका पढ़ाती है छात्र लिख रहा है छात्रा लिख रही है तो बैटा यहाँ यहाँ पे आपको जो है क्या यहाँ पे जो आपको समझ आ रहा है वो यही जो है आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे देखे यह लड़का तो यह क्या है लड़की यहाँ दादा जी का है दिया गया है और यहाँ दादी जी अखवार पड़ रही है यहाँ अध्यापक है तो अ उपर लेखे वाक्यों में रिखांकित जो शब्द हैं, लड़का, दादाजी, अध्यापक और छात्र, ये किसका बोध करा रहे हैं, पूरुस जाती का बोध कराते हैं, तथा लड़की, दादी जी, अध्यापका और छात्र, इस्त्री जाती का बोध कराते हैं, पूरुस जा लेखक, पुत्र, मुर्गा, मामा, शेर, मोर, आदी, ये सभी पुरुष्चाति का बोध करा रहे हैं, तो ये पुलिंग हो गए, और इस्त्री लिंग के लिए लेखिका, पुत्री, मुर्गी, मामी, शेरनी, मोरनी, आदी, तो ये सब क्या हो गए, ये सब इस्त्री लिंग हो नहीं होता, तो आपने English में पढ़ा है, Neutral Gender, ठीक है, यानि जैसे कि, ना वो Stirling होगा, ना वो Pulling होगा, तो उसको हम Neutral Gender कहते हैं, जिसको हम केवल English में पढ़ते हैं, Next देखे, नेमनलिकित प्रशनों के उत्तर दीजिए, तो बेटा, बहुत आसान सी Worksheet है, सबसे पहले हमें बताना है Pulling शब्द किसे कहते हैं, तो Pulling शब्द किसे कहते हैं, पुरिष जाती का बोध कराने वाले शब्दों को Pulling कहते हैं, तो ये आपका जो है, प्रशन एक का उत्तर हो जाएगा, ठीक है, Next देखे, नमबर दो दिया गया है, इस्त्री लिंग शब्द किसे कहते हैं, तो इस्त्री लिंग शब्द किसे कहेंगे, इस्त्री जाती का बोध कराने वाले शब्दों को इस्त्री लिंग कहते हैं, तो ये जो है, आपका दो का उत्तर हो जाएगा, और ये पहले वाला आपका पहले का उत्तर हो जाएगा next करेंगे नीचे दिये गए शब्दों के link बदल ये तो नीचे दिये गए जो शब्द हैं उनके link बदल ले हैं तो देखे जैसे पुत्र है तो पुत्र का link हम बदलेंगे तो क्या हो जाएगा पुत्र का link हो जाएगा पुत्री, तो यह आप लिख देंगे पुत्री, अब देखे, next है, इस तरी link में आपको लूटिया दिया गया है, तो pulling शब्द इसका क्या हो जाएगा, pulling शब्द इसका हो जाएगा लोटा, ठीके, pulling शब्द इसका हम लिखेंगे लोटा, pulling शब्द इस ठीक है, next देखिए सो बिटा यहां से complete कर लेंगे देखे, लोटा, लुटिया, पुत्र पुत्री, शेर, शेरनी, नायक का क्या होगा, नाईका, नर, नारी, नाना, नानी, भाई, बहन ठीक है, तो यह जो है pulling शब्द हो गई, और यह हो जाएंगे strilling शब्द और बाकी जो आपकी book में दिये गए हैं, उनकी भी practice कीजिएगा, जितने practice करोगे, बहुत जल्दे आपको यह learn हो जाएंगे, काफी easy work sheet थी बटाइए, वीडियो अच्छी लगी, तो like कीजिए, share कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए, thanks for watching students, have a nice day